C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है सातवीं जमात के लिए उर्दू की मुआविन दरसी किताब उर्दू गुलदस्ता। आइए सुनते हैं उर्दू गुलदस्ता। सबक नंबर तेरह, सफ़ा नंबर तैतालीस। नन्ही बूंद का हौसला। एक बार ऐसा हुआ बरसात में, सर्द लंबी घुप अंधेरी रात में, एक नन्ही बूंद आँखें मीचती, हिचकिचाती सांस अंदर खींचती, छोड़कर बादल का पहलू जब चली, दिल ही दिल में सोचकर डरने लगी। ये भयानक रात और लंबा सफ़र, रास्ता भी कुछ नहीं आता नज़र, क्या भरोसा आग में गिर जाऊँ मैं, फिर न कुछ अपना पता भी पाऊँ मैं। ये भी मुमकिन है मिलूं मैं खाक में, मौत बैठी हो ना मेरी ताक में। उसने फिर सोचा कि किस्मत का लिखा, जो भी होगा सामने आ जाएगा। सोचकर अंजाम अपना क्यों डरूं, डर के मैं मरने से पहले क्यों मरूं। क्या ज़रूरी है गिरूं मैं रेत पर, ये भी मुमकिन है गिरूं मैं खेत पर। खार पर गिरने से मुझको क्यों हिरास, ये भी मुमकिन है बुझाऊं उसकी प्यास। बूंद ने छोड़ा खुदा पर फैसला, उसके दिल में हौसला पैदा हुआ। हो के बेपरवाह खुशी में झूमती, आ गई दरिया पे उससे जा मिली। सफ़ा नंबर चौवालीस। थी उसी दरिया में एक सीपी खुली, बूंद उसमें जा गिरी मोती बनी। नज्म निगार इस्मत जावेद। सवालात। एक, नन्ही बूंद बादल के पहलू से निकलकर क्यों डर रही थी? दो, नन्ही बूंद ने क्या सोचकर अपना हौसला बढ़ाया? तीन, हौसला पैदा होने पर उसकी क्या कैफियत हुई? चार, नन्ही बूंद का अंजाम क्या हुआ? इसी के साथ ये सबक यहीं पर खत्म हुआ। समय रिकॉर्डिस्ट बाटीलैंग लिंगडोह, समय फनकार सुंबुल शकील, एडिटिंग तनु गुप्ता, हिदायतकार और तख्लीककार विमलेश चौधरी। पेश करदा C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.